हमने कभी नहीं सोचा था कि ऐसा भी दोर आएगा और हम सभी को ऐसे रहना पड़ेगा पर हमें शुकर गुजार होना चाहिए कि हमारे पास एकलीज रहने के लिए घर है, दोवक्त की रोटी है, सारी सुविधाएं भी है, एकलीज फोर मोस्ट अफ़ लेकिन ऐसे बहुत से ल की ओर हमारी भी कुछ जिम्मेदारिया हैं, जिने आप घर बैठे भी निवा सकते हैं, जितना ज्यादा आप सपोर्ट करेंगे, उतना ही सपोर्ट ये संस्थाएं भी करेंगी, तो आईए, एक होकर इन जरूरतमन लोगों के चेहरे पर मुस्कान ले आईए, हर बार मैं आपसे दिल की बाद प्यार से बोलता हूँ, पर आज कसम से इतनी खुंदक आ रही है न, कि कुछ गलत से अपनागर मुसे निकल जाए तो मुझे माफ करेंगे, पर दिमाग हिल गया कर कुछ लोगों के, हैं, क्या हो गया लोग, किसको लॉकडाउन का मतलब समझ लॉकडाउन का मतलब होता है, घर पर रहो, घर के भीतर रहो, परिवार के साथ रहो, सड़क पे तफ्री करने के लिए निकल ना जाओ, बड़े बादूर बन रहे हो आप लोग भार जाके, यह सब धरी की धरी रह जाएगी, यह सब आपकी बादूरी सब इधरी रह होगे, और अपने परिवार वालों को भी साथ ले जाओगे, मा, बेन, बाप, बीवी, सब के सब पहुंच जाएंगे, कोई नहीं बचेगा, अगर ध्यान नहीं रखोगे, यार, अकल का इस्तमाल करो, हाथ जोड़ के कह रहा हूं, मैं फिल्मों में स्टंट करता हूं, की हालत बुरी है, अपने परिवार के हीरो बन सकते हो, तुम लोग, जिन्दगी के खिलाडी बनो, सिर्फ घर पे रहो, बस घर पे रहो, बस सिर्फ घर पे रहो, जब तक सरकार के रिए घर पे रहो, इस से आपकी जान बची रहेगी, आपके परिवार की जान बची रहेग करोना के खिलाफ जंग छिड़ चुकी है हमें इसे हराना है इस डिजीज को हराना है कोई चॉइस नहीं हमारे पास बाकी अगर कोई लड़ाई होती कोई जंग होता तो मैं आप लोगों से कहता है चलो उठो वीरो सेने को लड़ो लेकिन ये जंग इसके लिए मैं आप लोगों को कहूँगा हाथ दो के सरफ घर पे बैठे रहो बस बैठे रहो चुप चाप अंदर ही रहो जब तक सरकार नहीं कहती है बाहर मत आओ अब फिर आऊँगा आप लोगों से पूछने की कि आप लोग खिलाडी बने हो या बेवकूफ बने हो गर पे रहो देने वाद